हालो वोस्तों नमस्कार आज हम रेवीव करेंगे इन दोनों फोंस का कैमेरा Moto G4 Plus और LE2 और अगर हम कलर रिप्रोडक्शन के बात कर रहे तो Moto G4 Plus का कलर रिप्रोडक्शन काफी अच्छा है इसका पर तो LE2 अगर हम पीछे की पत्यों को देखे तो पीछे की पत्या है भी मोटर जूवर प्लस में काफी क्लियर लिख रही है अज दूवर तो में तो कुछ दिखी नहीं रहा क्लारिटी बहुत लेस और जो आप खुछ ही देख पा रहे हो के कोनी कैसी है यह है माइक्रोड़ यह है माइक्रोड यह उसको फोकस नहीं कर रहा है के माइक चॉट के अग्र हम बात करें लेक्व फोकस वो काफी फोकस हो रहा है यहाँ पर आर िच्छा किया है उसने स्लावर के ऊपर वो काफी अच्छा फोकस किया है और रिप्रोड कि बात करें तो करें तो यहाँ पर जो अधुफ पर भी मोटी जीफर प्लस काफी अच्छा लग रहा है यह इंडोर शॉट है यह मेरा फैवरेट कारेक्टर है अगर यहाँ पर हम कलर की बहुत बात करें तो अगें यहाँ पर कलर री प्रोडक्शन लॉटल जीफर प्लस का अच्छा है असका मिलती है और जो प्रजयंस का अच्छा है और बात करें तो पर आपकर विएसली एलीटू पी अच्छा से पर्फांट करता ओ लो लाइट में पर यह प्लेटू के साथ जा सकते हैं अलीटू की लो लाइट शॉट का लिए आपका बात करें तो फर्न आफी एच्छा न के शैवा नेश्टर कांवी स्कीड यह जो अच्छा आ रहा है अगर हम इसकी बात करें अलुट का शार मेरा कर रहा है और सौफने इफिक्ट दे रहा है जिसको हम ब्यूट्फिकीशन बहुलते है और अगर हम मोटोज्ञे फोर के बात करें ऊच्छा लग रहा है तो अगर आम call बाइड तो आपको मिलता है अच्छा नहीं हो आपको अच्छा है अगर आप सेलफी जाना चाहते हो तो तो एक च्रीड अपकुछ देखते हैं कि अट मैं कि और अगर वीडियो के बात करें तो वीडियो स्टाबिलाजेशन मोटो जी फॉर प्लस में काफी अच्छा है अगर आप पीनर के बात करें तो मेरे सबसे मोटो जी फॉर प्लस का कैमेरा काफी अच्छा है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो फ्लीज इस चैनल को लाइक कीजिएगा इस चैनल का आप सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आपको प्रेशन हो किसी भी टेक प्लेटर तो आप वोजे पूछ सकते हैं और झाल